हिंसा ग्रस्त बंगला देश की राजनीत की किंद्र में इन दिनों मुहम्मद यूनुस का नाम चर्चा में बना हुआ है सेख हसीना सरकार के तक्ता पलट के बाद नोबल पूरसकार विजेता यूनुस को बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है जल्द उन्हें देश में अंतरिम सरकार का मुखिया चुना गया है ऐसे में नई सरकार में उनकी भूमिका एहम हो जाती है ऐसे में हमारे लिए जानना काफी एहम हो जाता है कि मुहम्मद यूनुस भारत और अमेरिका को लेकर क्या सोचते है यह तो जग जाहिर है कि सेख हसीना और मुहम्मद यूनूस के संबन कभी अच्छे नहीं रहे यूनूस ने सारवजनिक तोर पे कह चुके हैं कि मुझे प्रतारिट करने के लिए बेतू के आरोप लगाएगे हैं क्योंकि वह सेख हसीना को अपना नमबर एक दूस्मत मानते हैं कि भारत को लेकर उनकी राय साकरात्मक नहीं है वह सेख हसीना और भारत सरकार के घरिश संबन्दों को लेकर कई बार बयानबाजी तक कर चुके हैं भारत को लेकर मोहमेद यूनूस ने एक इंटर्वीू में कहा था, मैंने हमेशा कहा है कि भारत के पास बंगला देश का बेस्ट फिरिंट बनने की पूरी-पूरी संभाहुण ना है, लेकिन फिर भी भारत बांगला देश पर फोकस करने के बजाए सिर्फ एक सक्स पर फोकस कर रहा है भारत का संबन सिर्फ एक ही सक्स से है वह है सेख हसीना इस वरे से बांगला देश की लोग भारत से नाराज हैं क्योंकि वह ऐसे सक्स का समर्थन कर रहे हैं जिसने बांगला प्रदेश में भड़के हिंसा पर भारत के बयान की भी मुहम्मद यूनुश ने अलोशना की थी। भारत ने पड़ोसी मुलके घटना क्रमों को बांगलादेश का आंतरिक मामला बताया था। इस पर यूनुश ने कहा कि भारत और बांगलादेश शार्क के सदस्य है। ऐसे म बांगलादेश में अंतरिम सरकार के गठन के लिए उन्हें मुख्या बनाए जाने के बाद कहा गया कि बांगलादेश की सत्ता में अब अमेरिकी मैन की एंट्री हो गई है। कहा गया है कि बांगलादेश में सत्ता परिवर्तन का अमेरिका की प्लानिंग सफल रही। तो अ उनों गाउं में रहने वाले गरीबों को सौ डॉलर से कम के छोटे-छोटे कर्ज दिला कर लाखों लोगों को गरीबी से बाहर निकालने में मदद की थी। उनके कर्ज देने के इस मॉडल ने दुनिया भर में ऐसी कई योजनाओं को प्रेवित किया। इसमें संयुक्त राज अमेरिका जैसे विक्से देश भी सामेल है। अमेरिका में यूनूस ने एक अलग गयर लाफकारी संस्ता ग्रामेड अमेरिका की भी सुरवात की। 84 वर्षिय यूनूस जैसे जैसे सफल होते गये। उनका जुका राजनीत में करियर बनाने की और बढ़ता चला गया। उन्होंने 2007 में अपनी खुद की पार्टी भी बनाने की कोशिश की। लेकिन जब उनकी इस महत्तो कांचा ने बड़ा रूप लेना सुरू किया तब सेख हसीना उनसे नाराज हो गई। हसीना ने यूनूस पर गरीबों का खुण चूसने का आरोप भी लगाया। इसी साल जनवरी में यूनूस पर स्रम कानून के उलंगन के लिए 6 महीने की जेल की सजा सुनाई गए थे। मुहमद यूनूस खान पर 252 मिलियन टका के गवन का आरोप भी उन पर लग चुका है। ऐसे में आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम और यूप उत्राखंट की हर छोटी बड़ी खबर के लिए न्यूज स्ट्रीट चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूए।